Hello my dear friends, welcome to Target Gurukul. Friends, अगर आप Shibli National college से llb की प्रिपरेशन कर रहे हो, फ्रेंड्स मैं बता दूं कि llb के लिए पॉलिटिकल एंड कॉन्स्टिट्यूशन कितना मायने रखता है एंट्रेंस एग्जाम को क्रैक करने के लिए। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग llb की प्रिपरेशन का जो सिलेबस होता है LLB entrance exam का Shibli college, अगर आपने अभी तक कोई वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप वीडियो को ज़रूर देखें। उसमें आपको क्लियरली बताया गया है कि किस किस सब्जेक्ट से कितने कितने नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं LLB एंट्रेंस। मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप LLB का एंट्रेंस एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं तो आपको जो पॉलिटिकल पॉलिटिक्स है एंड जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो पोर्शन है उसको ज़रूर से ज़रूर आपको रेडी करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि इससे चालीस क्वेश्चंस आते हैं। चालीस क्वेश्चंस यानी चालीस नंबर, यानी कि चालीस नंबर जो होता है वो बहुत मायने रखता है। अगर आपका पॉलिटिकल एंड कॉन्स्टिट्यूशन रेडी है तो फ्रेंड्स आपका जो प्रिपरेशन है LLB entrance exam को क्रैक करने के लिए वो जहाँ तक कि आपका फिफ्टी परसेंट जो होता है वो हो जाता है प्रिपरेशन, ठीक है, क्योंकि इससे चालीस नंबर आते हैं। चालीस नंबर बहुत मायने रखते हैं एंट्रेंस एग्जाम को क्रैक करने के लिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स जो आज की ये वीडियो लेक्चर है, ठीक है, इसमें आपको फिफ्टीन क्वेश्चंस कराए जाएंगे पॉलिटिकल एंड कॉन्स्टिट्यूशन से, ठीक है, जो कि LLB entrance exam में बहुत ही बेनिफिट होते हैं और ये क्वेश्चंस बार बार रिपीट होकर आते रहते हैं, ठीक है, एंट्रेंस एग्जाम में। आप लोग को बता दूं कि अगर आप चैनल पर नए आए हो तो फ्रेंड्स आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि फ्रेंड्स जो सेकंड पार्ट है जो इसका फिफ्टी क्वेश्चंस का पॉलिटिकल एंड कॉन्स्टिट्यूशन से वो जल्द ही अपलोड किया जाएगा, ठीक है। इसके लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को ऑन कर लें, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स हम अपने चलते हैं पहले क्वेश्चन पे। देखिए कि LLB entrance exam में पॉलिटिकल एंड कॉन्स्टिट्यूशन से कैसे क्वेश्चंस आते हैं, क्या बेसिस है, किस बेस पे क्वेश्चंस आते हैं, आप उसको ध्यान से देखिए। एंड जितने क्वेश्चन कराए जाते हैं उसका आंसर भी बताया जाएगा आपको, उसको आप अच्छे से एक नोटबुक बना के उस पर नोट कर लीजिए, ठीक है। एंड इसको अच्छे से पढ़िए क्योंकि क्वेश्चन यही पूछे जाते हैं, बस हल्का सा क्या करते हैं क्वेश्चन में चेंजेस कर देते हैं जो कन्फ्यूज हो जाते हैं, ठीक है, जितने हमारे एक्सपीरियंस होते हैं स्टूडेंट होते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड जैसा कि आप लोग देख सकते हो, ठीक है फ्रेंड, जैसा कि हमारा पहला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के लिए आरक्षण दिया गया है। यानी कि फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन हमसे ये बोल रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के लिए आरक्षण दिया गया, ठीक है। पहला है तीन सौ तीस, तीन सौ बत्तीस एंड आर्टिकल दो सौ बाईस एंड तीन सौ पैंतालीस, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तीन सौ तीस, ठीक है, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो कि आर्टिकल नंबर तीन सौ तीन में जो जनजाति और जाति है उसको आरक्षण दिया गया, ठीक है। ऐसे फ्रेंड्स हमारा जो सेकंड नंबर है, सेकंड नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कहता है हमसे, अंडमान निकोबार द्वीप समूह का न्याय क्षेत्र किस न्यायालय की देखरेख में आता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप लोग को क्वेश्चन को फिर अच्छे से पढ़ के बताते हैं, आप क्वेश्चन को बहुत ध्यान से सुनिए एंड देखिए, ठीक है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह का न्याय क्षेत्र किस न्यायालय की देखरेख में आता है, ठीक है।
तो फ्रेंड्स मैं बता दूं कि इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। बी जो हो जाएगा पोर्ट ब्लेयर में कोलकाता हाई कोर्ट के सर्किट पैच में आता है, ठीक है। ऐसे फ्रेंड्स जो हमारा आज का तीसरा क्वेश्चन है इस सीरीज का, उसको देखते हैं कि किस शासित प्रदेश, ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप के न्यायिक क्षेत्र का कार्य कौन सा न्यायालय करता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका मैं बता दूं आप लोगों को, इसका बी जो ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, केरल हाई कोर्ट। यानी कि जो बी ऑप्शन आपका है केरल हाई कोर्ट जो होता है केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप के न्यायिक क्षेत्र का कार्य करता है, ठीक है। ऐसे फ्रेंड जो हमारा चौथा क्वेश्चन है सीरीज का, उसको देखते हैं। फ्रेंड जो चौथा नंबर हमसे क्या बोलता है, सुप्रीम कोर्ट के जजों की संख्या को कौन बदल सकता है, ठीक है। यानी कि राष्ट्रपति आदेश, कानून द्वारा संसद, जो है कानून द्वारा संसद, अगर ये चाहेगा तो सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं उनकी संख्या में चेंजेस ला सकता है, ठीक है। ऐसे फ्रेंड जो हमारा पांचवा क्वेश्चन है, देखिए ये क्या बोलता है। पांचवा क्वेश्चन हमसे कहता है सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य करने के लिए व्यक्ति को उच्च न्यायालय में कम से कम कितने वर्ष तक कार्य करना चाहिए, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन नंबर ए है दस वर्ष, ऑप्शन नंबर ए है दस वर्ष, बी बारह, सी पंद्रह वर्ष एंड डी जो होता है बीस वर्ष। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो मैं आप लोग को बता दूं कि इसका राइट आंसर ए दस वर्ष, ठीक है। यानी कि फ्रेंड्स मैं आप लोग को बता दूं सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य करने के लिए आपको दस दस वर्ष न्यायालय में कम से कम कार्य करना पड़ेगा, ठीक है। ऐसे फ्रेंड्स मैं बता दूं जो हमारा छठा क्वेश्चन है सीरीज का छठा क्वेश्चन, वह देखिए हमसे क्या बोलता है। दिल्ली की एनसीटी यानी कि राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश संविधान के किस संशोधन में बनाया गया है, ठीक है। फ्रेंड्स मैं बता दूं कि जो पूछ रहा दिल्ली को, दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश यानी दिल्ली को जो है राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश संविधान के किस संशोधन में बनाया गया, मतलब तो फ्रेंड्स जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, ठीक है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको क्लियर कर दूँ कि जो है बी में आपको उनहत्तरवां जो संशोधन हुआ था, ठीक है, उसमें दिल्ली को राजधानी बनाई गई। सातवां क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स क्या कहता है कि भारत में तीन स्तरीय पंचायती प्रणाली कितनी जनसंख्या से ऊपर वाले राज्य में है, ठीक है, पंद्रह लाख, पच्चीस लाख, बीस लाख, तीस लाख। तो फ्रेंड्स जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बीस लाख, ठीक है। फ्रेंड्स जो आठ नंबर का क्वेश्चन देखिए हमसे क्या बोलता है, ठीक है, भारत में एक राज्य के एक राज्य में कार्यकारी शक्ति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, ठीक है। भारत में एक राज्य में कार्यकारी शक्ति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, ठीक है। तो मैं कथन पढ़ के देख सुनाता हूँ, आप लोग अपने मन में आइडिया लगाइए क्या सही हो सकता है, ठीक है। उसके बाद आप लोग आंसर देखिए, आप लोग को इससे आइडिया होगा कि आप कितने क्वेश्चन का आंसर कर पाते हैं, ठीक है, क्योंकि इसी टाइप के क्वेश्चन जो होते हैं पॉलिटिकल एंड कॉन्स्टिट्यूशन से पूछे जाते हैं, जो बार बार शिबली एंट्रेंस एग्जाम में LLB के लिए। ऐसे फ्रेंड जो हमारा पहला जो ऑप्शन है, पहला ऑप्शन देखते हैं कि राज्य को कार्यकारी शक्ति राज्यपाल में निहित है, ठीक है। फिर सेकंड जो है राज्य में वास्तविक कार्यकारी प्राधिकरण मंत्रिपरिषद है, ठीक है। जो इसका थर्ड ऑप्शन है, राज्य में सभी कार्यकारी निर्णयों को मुख्यमंत्री के नाम पर लिया जाता है। इनमें से विकल्प चुनिए, ठीक है। तो फ्रेंड जो तीन ऑप्शन दिए गए हमें, उनमें से हमें चूज़ करना है कि कौन कौन सा सही हो सकता है, ठीक है। तो इसमें दिया है केवल एक और दो, ठीक है, केवल दो और तीन, एंड सी जो ऑप्शन है केवल तीन, एंड जो डी है वन टू थ्री, ठीक है। तो इसमें जो फ्रेंड्स जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा केवल एक और दो, ठीक है। आपको बता दूं कि तीसरा बयान सही नहीं है क्योंकि राज्य में कार्यकारी निर्णय राज्यपाल के नाम पर लिया जाता है। फ्रेंड्स देखिए हमारा नौ नंबर क्या पूछता है। नौ नंबर एक पावर पे है, ठीक है, कि किसमें क्या शक्ति होती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं कि जो इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित में कौन राज्यपाल को उसके कार्यालय से हटा सकता है, यानी किसके पास इतनी शक्ति है जो राज्यपाल को उसके कार्यालय से हटा सकता है, ठीक है। तो जो पहला है राज्य विधानसभा, सेकंड संसद, सी जो जो थर्ड है राष्ट्रपति, या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, राष्ट्रपति, यानी कि राष्ट्रपति के पास इतना पावर होता है कि वो राज्यपाल को उसके कार्यालय से हटा सकता है, ठीक है। आप आंसर देख सकते हो। फिर फ्रेंड जो दसवां क्वेश्चन है, दस नंबर क्वेश्चन हमसे क्या बोलता है उसको देखते हैं, ठीक है। भारत की निम्नलिखित आधिकारिक भाषाओं पर विचार करें, ठीक है। भारत की निम्नलिखित आधिकारिक भाषाओं पर विचार करें, यानी कि फ्रेंड जो आपका ऑप्शन उसको ध्यान से आप लोग देखिए पहले, फिर बताता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन किस टाइप का है, किस टाइप से आपको घुमाया हुआ है और इसमें क्या करना है आपको, ठीक है। तो जो पहला है <clears throat> सिंधी और नेपाली, कोगड़ी एवं मणिपुरी, ठीक है। ऐसे फ्रेंड जो थर्ड जो ऑप्शन है वो है Bodo and Santhali, and fourth जो लैंग्वेज है संथाली और कोकड़ी, एंड जो पांचवा ऑप्शन है दोदरी और मैथिली, ठीक है। तो फ्रेंड देखिए क्वेश्चन हमसे क्या बोलता है, ठीक है। क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। 2003 के बानवेवें संशोधन अधिनियम द्वारा आठवीं अनुसूची में उपरोक्त में से कौन सी भाषाएं सम्मिलित शामिल की गई थी। ऐसे फ्रेंड बता दें आप लोगों को कि इसमें पूछा गया है कि जो निम्नलिखित दी गई लैंग्वेज है, ठीक है, भाषा है, वो जो बानवे संशोधन अधिनियम द्वारा आठवीं अनुसूची में इनमें से कौन सी लैंग्वेज को शामिल किया गया था, ठीक है। तो जो ऑप्शन आप देख सकते हो, ऑप्शन नंबर एक है ए एंड दो, ठीक है, दो और तीन, तीन और पाँच, चार और पाँच, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, आप लोग को यहाँ पर क्लियर कर दूँ, आप इसको नोट्स कर लेना, क्वेश्चन आपको बखूबी याद आ जाएगा और आपको सामने फिर आपके सामने जब भी ये क्वेश्चन आएंगे फ्रेंड्स तो आप उसको लगा सकते हो, ठीक है। तो जो थ्री एंड फाइव यानी कि जो ऑप्शन नंबर सी है वो आपका सही हो जाएगा, ठीक है। जो उन्नीस सौ सड़सठ में सिंधी एंड उन्नीस सौ बानवे में कोगड़ी एंड मणिपुरी नेपाली एंड 2003 में बोडो, मैथिली, संथाली, गोटरी, ठीक है। तो सो फ्रेंड जो ग्यारह नंबर क्वेश्चन है देखिए वो क्या बोलता है, निम्नलिखित धार्मिक समुदायों पर विचार कीजिए, ठीक है। सिख, बौद्ध, जैन, फारसी, इनमें अल्पसंख्यकों का दर्जा किसे मिला हुआ है, ठीक है। तो फ्रेंड जो हमारा ऑप्शन है one four, one two four, two three four, one two three four, ठीक है। सो फ्रेंड्स मैं बता दूं कि इसका जो ऑप्शन नंबर डी है वन टू थ्री फोर वो राइट आंसर होगा, क्योंकि फ्रेंड्स भारत में मुस्लिम, ईसाई, सिख, बौद्ध तथा पारसी अल्पसंख्यक धार्मिक समुदाय हैं। तो जो वन टू थ्री फोर है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फ्रेंड जो हमारा बारह नंबर क्वेश्चन है देखिए हमसे क्या बोलता है कि बारह नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि चुनाव आयोग के बारे में कौन सा कथन सही है। सो फ्रेंड बता दूं कि जो हमारा पहला ऑप्शन है यह स्वतंत्र और संवैधानिक निकाय है, ठीक है। जो ऑप्शन बी है इसमें छः साल का कार्यकाल रखने वाले सदस्यों का समावेश। फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हमसे क्या बोलता है कि राजनीतिक दलों को मान्यता देने से संबंधित विवाद विवादों के मध्यस्थता के लिए एक अदालत के रूप में कार्य करता है। एंड फ्रेंड जो हमारा लास्ट ऑप्शन है डी, इस ये क्या बोलता है देखिए, अखिल भारतीय निकाय होने के नाते यह ग्राम पंचायतों और राज्य नगर पालिकाओं के चुनाव के साथ चुनावों से भी चिंतित है, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमसे बोलता है कि अखिल भारतीय निकाय होने के नाते यह ग्राम पंचायतों और राज्य नगर पालिकाओं के चुनावों के साथ चुनावों से भी चिंतित है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी। तेरह नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन हमसे ये बोलता है कि इनमें से कौन सा राष्ट्रपति चुनाव के लिए चुनावी कॉलेज का हिस्सा तो है, ठीक है, लेकिन उसकी अपील के लिए कार्यवाही में भाग नहीं लेता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए लोकसभा, राज्यसभा, राज्य विधानसभा, राज्य विधान परिषद, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी, राज्यसभा, यानी कि राष्ट्रपति चुनाव के कॉलेज के लिए हिस्सा होता है लेकिन कार्यवाही में भाग नहीं लेता है, ठीक है। तो राज्यसभा इसका राइट आंसर हो जाएगा। एंड फ्रेंड्स बता दूं कि तेरह क्वेश्चन जो हो चुके हैं, ये फिफ्टीन नंबर की क्वेश्चंस की जो सीरीज है, फिफ्टी क्वेश्चंस की जो सीरीज है, इसको आगे लेकर जो सेकेंड सीरीज आने वाली है उसमें आपको क्या होगा कि जो important question previous year में पूछे गए हैं, ठीक है। जैसे फ्रेंड्स आप लोग को बता दूं कि Shibli National college में क्या होता है कि प्री जो पेपर होते हैं एंट्रेंस एग्जाम के वो शीट के साथ साथ जमा कर लेते हैं कॉलेज में, ठीक है। तो फ्रेंड्स क्या होता है कि जो मैंने भी एंट्रेंस एग्जाम दिया है वहाँ llb का, एंड फ्रेंड्स जो हमारे स्टूडेंट हैं जो पिछले साल एंट्रेंस एग्जाम दिए हैं तो उनसे एनालिसिस करने के बाद, बात करने के बाद, डिस्कशन करने के बाद ये होता है कि मतलब कौन-कौन से किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसके अकॉर्डिंग पार्ट सेकेंड जो इसका है फिफ्टी क्वेश्चंस का वो अपलोड किया जाएगा, ठीक है। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फ्रेंड चलिए अपना चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौदह नंबर।
प्रदेश में में आरक्षित है? ठीक है, यानी फ्रेंड्स फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ क्वेश्चन को, लोकसभा की सर्वाधिक सीटें अनुसूचित जनजाति को किस प्रदेश में में आरक्षित है? ठीक है, तो इसका फ्रेंड जो राइट आंसर हो जाएगा ए, यानी कि मध्य प्रदेश। जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो ए मध्य प्रदेश, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ऐसे फ्रेंड्स चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा जो लास्ट क्वेश्चन इस सीरीज का रहने वाला है वो क्वेश्चन को आप ध्यान देखिए। एंड फ्रेंड जो इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं प्रस्ताव से लेके आर्टिकल से क्वेश्चंस, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। ठीक है, तो जो आर्टिकल से और जो प्रस्ताव वगैरह जो होते हैं पारित होते हैं, ठीक है, तो इससे जो क्वेश्चंस होते हैं उसको आप अच्छे से नोट कर लीजिए जितने भी क्वेश्चन है, और उसको आराम से रट लीजिए और समझ लीजिए। ठीक है, तो फ्रेंड्स जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है देखिए क्या बोलता है कि उपराष्ट्रपति जो हटाने का प्रस्ताव किसमें पेश किया जा सकता है, यानी कि उपराष्ट्रपति जो हटाने का प्रस्ताव किसमें पेश किया जा सकता है। ठीक है, तो फ्रेंड जो पहला ऑप्शन है केवल लोकसभा, केवल राज्यसभा, लोकसभा और राज्यसभा दोनों, लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त सत्र में। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा वो हो जाएगा केवल राज्यसभा, यानी कि बी ऑप्शन जो हो जाएगा वो सही हो जाएगा, क्योंकि राष्ट्रपति को हटाने के लिए लोकसभा में आप प्रस्ताव को पेश कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये रही आज की हमारी 50 क्वेश्चन की सीरीज। फ्रेंड्स जो सेकेंड पार्ट है वो जल्दी अपलोड किया जाएगा। अगर आप अगर रिक्वेस्ट करते हो जो मॉडल पेपर Target Gurukul द्वारा बनाया गया है प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग फ्रेंड्स, उसको भी अपलोड कर दिया जाएगा। सो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में एंड लाइक के थ्रू जरूर बताइए। अगर वीडियो पर अधिक से अधिक कमेंट और लाइक आती हैं तो हम जल्द से जल्द मॉडल पेपर को ज़रूर सॉल्व कराएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट, कोई भी क्यूरीज होती है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो उसी टॉपिक पे अपलोड कर दी जाएगी। Thank you friends.